कल से बिग बेस लीग स्टार्ट होने वाले, उनका सारा कुछ देखेंगे। लास्ट सीजन काफ़ी कमाल के गया था, लेकिन देखो टेस्ट मैच का रिजल्ट आया, जीएल विन हुआ, सेम कॉम्बिनेशन सेम जो मैंने बताया। क्यों बताया ये ज़्यादा जरूरी है। जब जब मैंने बोला कि जीएल विन होगा तो होता है। यहाँ पर दो रैंक, इनके अलावा दो रैंक, एक रैंक इन भाइयों ने लाया। क्यों लाया यहाँ पर देख सकते हो, ये अपने कमाल का दिया था। क्या मैंने दिया था वो भी देख लेते हैं। तो दोस्तों जो मैंने फाइनल टीम दिया वो तो अल्ट्रा क्लीन स्वीप गया, लेकिन मैंने दो प्लेयर के बारे में आपको बताया था, अबरार अहमद, सऊद शाकिल। ये ऑडियो सुन सकते हो।
देखो भाई वो या अबरार अहमद है जिनको हम लोग हमेशा कैप्टन देते थे, सिर्फ गेंदबाजी स्पिन करता था, छः विकेटें आठ विकेटें ऐसा इनका डोमेस्टिक रिकॉर्ड है।
इनके अलावा सऊद शाकिल के बारे में भी मैंने बताया, दोनों को इन्होंने कैप्टन वॉइस दे दिया। एक टिप्स का वीडियो मैंने बताया था कि जिस प्लेयर पे रिस्क लो उसको कैप्टन वॉइस दे दो, और सारा कुछ नतीजा रहा साफ सुथरा। मैंने बताया सेम कॉम्बिनेशन पे इन्होंने जीएल विन किया, काफ़ी अच्छा लगा। बहुत सारे अभी स्क्रीनशॉट आना बाकी है, बहुत सारे हमारे मेंबर्स जीएल विन किए होंगे। जब जब मैंने बोला तब तब जीएल विन हुआ। ये पहली बार नहीं, हजारों बार हुआ होगा डोमेस्टिक मैच में जब जब बोलता हूँ, ये तो इंटरनेशनल मुकाबला है। तो दोस्तों इसी प्रकार से मैं बताऊंगा, आप फॉलो करोगे और जीएल विन ना हो ऐसा हुआ ना होगा। तो आप लोग चलिए बिग बेस लीग पे भी हम लोग तहलका मचाएंगे। लास्ट सीजन देखोगे शुरुआत में जितना मुकाबला मैंने कवर किया सारा का सारा शानदार गया, और हमारी आदत है ज़्यादा मुकाबला हो जाने के बाद मैं कवर करना बंद कर देता हूं, और कर दिया था। तो दोस्तों Sydney Thunder versus Melbourne Star के बीच पहला बिग बेस लीग मुकाबला खेला जाएगा। दोनों टीमों का हम लोग स्क्वाड देखेंगे, उनके बाद कौन-कौन से प्लेयर खेल सकते हैं, प्रोबेबल प्लेइंग 11 देखेंगे, लास्ट सीजन किसने क्या किया, हाल फिलहाल अलग-अलग जगह लोगों ने खेला वहां क्या किया। शानदार तरीका से हम लोग हर बार की तरह इस बार भी हम लोग धमाका करने वाले हैं। तो दोस्तों अगर यदि आप इस मुकाबले को खेलना चाहते हो तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना, क्योंकि वहां पर मिलेगी फाइनल टीम जिस टीम से मैं खुद खेलता हूं। इनके अलावा जीएल से रिलेटेड बहुत सारे अपडेट जो जीएल विन करने के लिए काफ़ी होता है, और मैंने कई बार आप लोगों को फ्री में जीएल विन करवाया भी है। तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, तो मेरे भाई जैसा कि आप हमारा इस प्रकार से वीडियो अभी देख रहे होंगे, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना, ये है डिस्क्रिप्शन। इस पे जैसे आप क्लिक करोगे नीचे आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिखाई देगा। इस ब्लू वाले पे, ब्लू वाले पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे, वहां पर दिखेगा ज्वाइन, आपको ज्वाइन हो जाना है। वहीं पर मिलेगी फाइनल टीम जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। एक चीज़ और मेरे भाई, हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं जो हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आएंगे, उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक के जरिए ही जुड़ना है। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग दोनों टीमों का स्क्वाड देखने वाले हैं। एडम जंपा जो है अपने टीम का कैप्टनसी करने वाले, यहाँ पर देख सकते हो ट्रेंट बोल्ट, जेस बर्न्स, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ये इनका स्क्वाड है। इनके अलावा प्रोबेबल प्लेइंग 11 भी देखेंगे। दूसरे टीम का यहाँ पर स्क्वाड देखा जाए तो जैसन संघा अपने टीम की कैप्टनसी करने वाले हैं। इनका स्क्वाड थोड़ा सा बड़ा, थोड़ा नहीं काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। इसमें से कौन सा ग्यारह प्लेयर होने वाला है उसके ऊपर चलिए हम लोग अब डिस्कस करते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर एसटीए के प्रोबेबल प्लेइंग 11 देखा जाए तो मार्कस स्टोनिस ओपन करेंगे। देखो ये पार्ट टाइम गेंदबाजी करते हैं, लेकिन बिग बेस लीग में लास्ट सीजन देखा जाए गेंदबाजी बहुत कम किया था, ना के बराबर, तो गेंदबाजी करने का चांस इनका कम है मार्कस स्टोनिस का। हो सकता है आ जाए, वो अलग की बात है, लेकिन नहीं किया था तो नहीं किया था। जोई क्लार्क काफ़ी कमाल का इनका रिकॉर्ड है बिग बेस लीग में भी, लेकिन अभी एक सीरीज खेला जा रहा था जोई क्लार्क वहां पर फ्लॉप साबित हो रहे थे। क्या था वो टी टेन शायद इमरित डी टेन या फिर कुछ था यूएई वाला डी टेन जो अभी चल रहा है, तो इनका फॉर्म खराब चल रहा था। जोई बर्न्स थोड़ा रुक कर खेलेंगे, ओडीआई का ये प्लेयर है तो रुक कर खेलेंगे तो अच्छा स्कोर कर सकता है। बाउ वेबस्टर हार्ड हिटर है, काफ़ी कमाल का इनका रिकॉर्ड है, वक्त पड़ने पे पार्ट टाइम गेंदबाजी भी करता है, तो बाउ वेबस्टर काफ़ी बढ़िया। एच कार्टराइट का लास्ट सीजन काफ़ी कमाल का रहा था, अंत पे आते थे और अच्छे खासे हार्ड हिटिंग ये कर लेते थे। अगर यदि शुरुआती विकेट लेट गिरे तो हो सकता है कार्टराइट को यहाँ पर प्रमोशन मिल सकता है। निक लार्किन काफ़ी बढ़िया है, यहाँ पर इनका भी रिकॉर्ड ठीक ठाक है, ज़्यादा मौका नहीं मिलता था क्योंकि इनके जगह मैक्सवेल यहाँ पर खेलते थे, लेकिन मैक्सवेल शायद अभी शुरुआत में अवेलेबल नहीं है, तो यहाँ पर निक लार्किन बेहतर कर सकते हैं। नाथर कुल्टर नील देखा जाए तो ये डेथ ओवर में गेंदबाजी करता है, अगर यदि इनकी टीम पहले गेंदबाजी करेगा तो कैप्टन वाइस के लिए बेस्ट ऑप्शन होगा। सेकेंड गेंदबाजी में एडम जंपा इंपॉर्टेंट हो जाएगा, क्योंकि देखो ये सोलहवां से सत्तरवां ओवर भी डालने के लिए आ जाते हैं, है तो स्पिनर और अपने टीम के कैप्टन भी है, तो एडम जंपा कमाल की गुगली का यूज करते हैं, काफ़ी बढ़िया। वी काउच की बात करें, इनका डोमेस्टिक रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया, लास्ट सीजन भी कुछ मुकाबले बिग बैश के खेले जिसमें इन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया। ट्रेंट बोल्ट के बारे में क्या बताऊं, इनका रिकॉर्ड तो सारे लोगों को पता है, एक इंटरनेशनल न्यूजीलैंड का फास्ट गेंदबाज है जो कि डेथ ओवर में गेंदबाजी करेंगे, पावर प्ले में गेंदबाजी करेंगे। लुक वुड ज़्यादातर उछाल भरी गेंदबाजी के लिए जाने जाते हैं, मिडिल पे गेंदबाजी करेंगे जहां तक है, और एक आध ओवर हो सके तो ये पावर प्ले और डेथ में भी डाल सकता है, लेकिन लुक वुड का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है। कहाँ पर टी ट्वेंटी ब्लास्ट जो होता है वहां पर इनका रिकॉर्ड काफ़ी ज़बरदस्त था। बात करेंगे दूसरे टीम का, एम गिलक्रिस्ट की बात की जाए, एक छुपा रुस्तम प्लेयर है, इनका नाम देखोगे उतना बड़ा नहीं है लेकिन प्रदर्शन ठीक ठाक कर लेता है। एलेक्स हेल्स हंड्रेड मैच इनका जबरदस्त गया, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जबरदस्त गया और ये बिग बेस लीग भी जबरदस्त जाने वाले हैं क्योंकि बिग बेस लीग में भी इनका रिकॉर्ड काफ़ी कमाल का है, तो एलेक्स हेल्स कैप्टन वाइस के लिए काफ़ी बढ़िया होने वाले हैं। जैसन संगा, मैं हमेशा से इनको जब जब इनको टीम पे मौका मिलता था तो इनका सिलेक्शन शुरुआत में कम रहता था और मैं इसको हमेशा अपने टीम पे पिक करता था, कैप्टन वाइस के लिए भी मैं जीएल पे ट्राई करता था और हमेशा से इन्होंने प्रदर्शन किया। इस बार अपने टीम के कैप्टन भी है तो काफ़ी बढ़िया। रिले रोसाऊ की बात की जाए, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में इन्होंने शतक भी जड़ा था, इंडिया के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में भी शतक जड़ा, तो रिले रोसाऊ बाएं हाथ का एक ताबड़तोड़ साउथ अफ्रीका का ये प्लेयर है, काफ़ी अच्छा प्लेयर है, तो अच्छा खासा इनका आप यूज कर सकते हो। एलेक्स रोज का सिलेक्शन थोड़ा सा कम होगा लेकिन प्लेयर काफ़ी ज़बरदस्त है, शुरुआती विकेटें गिरेंगे तो एलेक्स रोज काफ़ी बढ़िया, कम गेंदे पे अधिक रन मारने की हमेशा से क्षमता रखता है। डेनियल सिम्स, जैसे कि बिग बेस लीग देखा जाए आईपीएल में कोई गेंदबाज हो या फिर कोई बल्लेबाज हो, जैसे सुरेश रैना हुआ करता था, आईपीएल बोले तो सुरेश रैना कहता था क्योंकि वहां पर प्रदर्शन उनका काफ़ी अच्छा रहता। सेम डेनियल सिम्स का है, चार विकेटें तीन विकेटें प्रमोशन मिलने पे उन्नीस गेंदों पे चालीस रन साठ रन ऐसा ये मार जाती हैं।
तो डेनियल सेम जो है बिग बेस लीग का काफ़ी बड़ा नाम है, डेथ ओवर में गेंदबाजी करता है और इनको विकेटें ना मिले यानी कि THU की टीम का हार लगभग तय हो जाता था, क्योंकि हर मैच में ये विकेटें ले जाते थे। क्रिस ग्रीन काफ़ी क्वालिटी स्पिनर है, पावर प्ले में भी स्पिन गेंदबाजी करने के लिए आ जाते हैं, जैसे कि पाकिस्तान का इमाद वसीम को देखे हुए पावर प्ले में गेंदबाजी एक दो ओवर डालता, सेम उसी कैटेगरी का क्रिस ग्रीन भी है। लेकिन हाँ, बल्लेबाजी जिस प्रकार से इमाद वसीम को मिलने पे वो भी अच्छा खासा कर सकता है, तो क्रिस ग्रीन भी अच्छा खासा बल्लेबाजी कर लेता है और बहुत सारे लीग में इनका खेलने का अनुभव है। नाथन मैकएंड्रू कैप्टन वाइस के लिए बेस्ट ऑप्शन होंगे, डेथ ओवर में ये गेंदबाजी करते हैं, अपने टीम की तरफ से देखा जाए तो इस पर थोड़ा सा फोकस करना चाहिए। अफगानिस्तान का फजल फारूकी की बात करें, शुरुआती झटके देते हैं, आपको याद होगा अफगानिस्तान की तरफ से श्रीलंका के खिलाफ इन्होंने क्या गजब किया था। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में अन्य देशों के खिलाफ इन्होंने गजब प्रदर्शन करके आ रहा है और डोमेस्टिक रिकॉर्ड भी जबरदस्त है। तो फजल फारूकी और नाथन मैकएंड्रू दोनों डेथ ओवर में डालेंगे, तो थोड़ा सा खास ध्यान रखना है, खासकर कैप्टन वाइस के लिए। तनवीर संघा सेकेंड इनिंग में जबरदस्त होंगे, इनका लास्ट सीजन भी अच्छा रहा था, जैसे एडम जंपा अपनी टीम की तरफ से सेकेंड इनिंग में स्पिन अच्छा करते हैं, वैसे तनवीर संघा करने वाले, क्योंकि इनका डोमेस्टिक रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया है। मिडिल में डालेंगे गुरविंदर संधू, इनका भी रिकॉर्ड ठीक ठाक है, ओडीआई जो अभी ऑस्ट्रेलिया का हो रहा था उसमें भी इन्होंने ठीक ठाक प्रदर्शन किया और लास्ट सीजन भी ये काफ़ी अच्छा किया था बिग बेस लीग में, तो अच्छा रिकॉर्ड है डोमेस्टिक में भी इनका। तो दोस्तों चलिए अब हम लोग लास्ट सीजन के कुछ स्कोर कार्ड देखते हैं, जिससे अंदाजा हम लोगों को होगा, फिर हम लोग एक बेहतर कॉम्बिनेशन बनाने का प्रयास करेंगे। तो देखा जाए लास्ट से मैं स्कोर कार्ड एलेक्स हेल्स ओपन आते थे, इनके जगह आएंगे एम गिलक्रिस्ट, यहाँ पर ख्वाजा थैने, जैसन संघा यहाँ पर इकसठ रन की पारी, एलेक्स रोस यहाँ पर छप्पन। इन लोगों का नाम थोड़ा सा कम, डेनियल सेम्स को यहाँ पर थोड़ा सा आगे बल्लेबाजी करने का मौका मिला था पाँच पे, यहाँ पर किए थे। इनके अलावा इनकी गेंदबाजी देखी जाए तो गेंदबाजी से यहाँ पर गुरविंदर संधू दो विकेटें ले गए थे, डेनियल सेम्स को यहाँ पर कोई विकेटें नहीं मिला था, प्लेयर काफ़ी बड़ा है याद रखना। तनवीर संघा स्पिन गेंदबाजी दो विकेटें, जैसन संघा पार्ट टाइम गेंदबाजी के लिए आ जाते हैं, साथ में बल्लेबाजी तो कमाल के करते हैं, गेंदबाजी करेंगे तो भैया कैप्टन वाइस के लिए बेस्ट ऑप्शन ये हो जाएंगे। इनके अलावा दोस्तों इनका दूसरा स्कोर कार्ड देखा जाए, एक रनों से काफ़ी रोमांचक मुकाबला हुआ था, याद है मुझे। एलेक्स हेल्स यहाँ पर बाईस पे चवालीस कमाल का फॉर्म है, जसवंत संघा सस्ते पे निपट गए, इनका शुरुआती झटके लगा। कटिंग ने यहाँ पर बीस रन, नाथन मैकेंड्रू यहाँ पर तेरह जड़े थे। गेंदबाजी देखी जाए, गेंदबाजी इनका फिर से ठीक ठाक रहा, गुरविंदर संधू दो के बाद इस बार तीन विकेटें ले गए, तनवीर संघा फिर से दो विकेटें, अगले का स्कोर कार्ड भी दिखा उसमें भी दो विकेटें, और यहाँ पर डेनियल सेम्स एक विकेट। जसवंत संघा एक ओवर डाले, एक दो ओवर डाल सकता है, तो थोड़ा सा इस पर खास ध्यान देना चाहिए। इनके अलावा दोस्तों इनका तीसरा मुकाबला देखा जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं एम गिलक्रिस्ट ने यहाँ पर छः रन, एलेक्स हेल्स यहाँ पर तेईस जड़े से, Jason Sangha, Alex Ross, Daniel Sams, ये होने वाला है इनका। ओली डेविडसन की जगह बेन कटिंग या फिर कोई अन्य आ सकता है, ये प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के आधार पर यहाँ पर खेला गया था।
क्रिस ग्रीन इकतीस पे पचास, मैंने कहा था ना इमाद वसीम की तरह ये भी अच्छा खासा बल्लेबाजी कर लेता है। गेंदबाजी देखिए, गेंदबाजी ज़्यादा बेहतर नहीं रहा, लेकिन फिर से मैक एंड्रू दो विकेट, डैनियल सेम्स दो और गुरविंदर संधू, गुरविंदर संधू लगभग मैच में विकेटें ले रहे हैं। तो दोस्तों क्रिकबज गूगल में कहीं भी सर्च करोगे लास्ट सीजन के बहुत सारे स्कोर कार्ड आपको मिल जाएंगे, लेकिन फिलहाल मैंने तीन आपको दिखाया, बाकी का आप खुद से भी देख सकते हो। मेलबर्न का कुछ स्कोर कार्ड देखते हैं। जोई क्लार्क लास्ट सीजन काफ़ी अच्छा था, अभी सीरीज जो टी टेन हो रहा तो वहाँ पर ये बेहतर नहीं कर पा रहे थे, हंड्रेड में भी कुछ खास प्रदर्शन नहीं था। मैक्सवेल को ओपन भेजा था तो मैक्सवेल तो है नहीं, कार्टराइट यहाँ पर तीन नंबर पर आए थे, स्टोनिस यहाँ पर नीचे आए, स्टोनिस हो सकता है इस मैच में ओपन करे, ओपन करने के पूरे पूरे संभावना है। मैक्सवेल पार्ट टाइम गेंदबाजी रूप में दो विकेटें ले गया, नहीं है अभी फिलहाल। एडम जंपा टीम के कैप्टनसी कर रहे दो विकेटें, कुल्टर नील को एक विकेट यहाँ पर मिला था, एडेनियल भी टीम, टीम का हिस्सा नहीं है। इनके अलावा दोस्तों बाऊ वेबस्टर पार्ट टाइम गेंदबाजी करते, इस पर याद रखना, और हार्ड हिटिंग अच्छा खासा ये कर लेते हैं। दोस्तों कई बार निक लार्किन को ओपन भी भेजा गया तो वो तो प्रोबेबल जब लाइनअप आएगा वहां पर पता चल जाएगा। बाऊ वेबस्टर को यहाँ पर ओपन भेज दिया गया तो कुछ यहाँ पर सरप्राइज ये करते इनकी टीम। बर्न्स यहाँ पर तीन नंबर पे आ गए थे, कार्टराइट को नीचे, जोई क्लार्क यहाँ पर नीचे आ गए, तो ये उलटफेर हुआ था, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली जो मैंने दिखाया प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन उनके आधार पे आना चाहिए। हरीश रफ खेले से जंपा एक विकेट, रफ दो विकेट, रफ नहीं है सीरीज का हिस्सा। तो दोस्तों इनका देख सकते हैं यहाँ पर फिर से जोई क्लार्क यहाँ पर ओपन आ गए, कई बार नीचे आ जाते हैं, टी रोगर्स को यहाँ पर भेजा गया था। इनके अलावा कार्टराइट यहाँ पर नीचे, तो इनके टीम पे थोड़े से फिर बदलाव होते हैं, इसके लिए हम लोगों को तैयार रहना भी चाहिए। रफ दो विकेटें ले गए थे, क्यू अहमद दो विकेटें स्पिन गेंदबाजी से। इनके अलावा देखा जाए बी काउच यहाँ पर मौका मिला था, एक विकेट ये ले गए, थोड़ी सी पिटाई पड़ी थी। इनके अलावा किन्हीं को कोई खास मदद मिला नहीं। तो दोस्तों चलिए हम लोग कॉम्बिनेशन देखेंगे, बाकी का स्कोर कार्ड आप खुद से भी देख सकते हो। तो मेरे भाई कॉम्बिनेशन तो देखेंगे, लेकिन इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूं। जैसे कि फ्री में टी शर्ट सारे भाइयों को मैंने दिलवाया, अभी भी किन्हीं को चाहिए टेलीग्राम चैनल पे वीडियो पिन होगा, उनकी सहायता से आप आसानी से मंगवा सकते हो। इनके अलावा भी कुछ जानकारी लेना हो इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन में देखा जाए बेस्ट विकेट कीपर जोई क्लार्क ही होना चाहिए। हालांकि हाल फिलहाल फॉर्म खराब है, लेकिन बिग बैश लीग इनका अच्छा गया था। एम गिलक्रिस्ट की बात क्या है, छुपा रुस्तम चाहो तो बड़ा रिस्क लेकर इनके ऊपर जा सकते हो, ये रिस्क अगर ये चाहो तो ले सकते हो। एम गिलक्रिस्ट का भी रिकॉर्ड ठीक ठाक है। अब यहाँ पर देखा जाए एलेक्स हेल्स को तो पिक करना ही होगा, यहाँ पर मैं अभी फिलहाल के लिए मैं देख रहा हूँ। इनके अलावा यहाँ पर रिले रोसाऊ को मैं यहाँ पर पिक करने वाला, जोई बर्न्स अगर यदि पहले बल्लेबाजी करते हैं एस टी ए की टीम तो इसके ऊपर हम जा सकते हैं, नहीं तो हम हमारा यहाँ पर एलेक्स रोस होगा, या फिर एच कटराइट और एलेक्स हेल्स में से, सॉरी ए रोस में से किसी एक के साथ मैं जाऊंगा। फिलहाल के लिए मैं ए रोस को यहाँ पर पिक किया हूँ। ग्लेन मैक्सवेल सीरीज का हिस्सा तो नहीं है फिलहाल इस टीम का। मार्कस स्टोनिस हमारे टीम पे होंगे, डेनियल सेम्स हमारे टीम पे, जैसोन संगा हमारे टीम पे होने वाले हैं। इनके अलावा Trent Boult, Adam Zampa, Nathan Coulter Nile को यहाँ पर मैंने पिक किया हूँ। अब यहाँ पर देखो एक चीज़ यहाँ पर मैं समझता हूँ, अगर यदि THU की टीम पहले गेंदबाजी करेगा तो नाथन मैक एंड्रयू को पिक करूंगा, और अगर यदि STA की टीम पहले गेंदबाजी करेगा तो इनका डेथ गेंदबाज किधर गया भाई, डेथ गेंदबाज यहाँ पर हाँ डेथ गेंदबाज तो मैंने यहाँ पर पिक कर लिया हूँ, लेकिन अगर यदि यहाँ पर THU की team पहले गेंदबाजी करेगा तो फजल फारूकी या फिर मैं यहाँ पर नाथन मैकेंड्रू को पिक करूँगा। फिलहाल देखा जाए रिकॉर्ड तो नाथन मैकेंड्रू का काफ़ी बढ़िया है। इनके अलावा यहाँ पर एक चीज़ यहाँ पर फोकस करना है, अगर यदि ट्रेंट बोल्ट की team जो है पहले बल्लेबाजी करेगा तो मैं यहाँ मैं यहाँ पर इनके ऊपर रिस्क ले सकता हूँ। बोल्ट को मैं यहाँ पर ड्रॉप करके मैं इनका एक प्लेयर यहाँ पर पिक कर लूँगा, गुरविंदर संधू को, जिनका रिकॉर्ड काफ़ी शानदार रहा था। इनके अलावा दोस्तों ये team हमारी लग रही, लेकिन इस पर क्या चेंज हो सकता है, एक यहाँ पर आप इनके ऊपर जा सकते हो। सेफ अगर ये देखा जाए तो जोई बर्न्स के ऊपर जो रुक कर खेलेंगे अगर ये ज़्यादा विकेटें गिरेगी तो। तो फिलहाल के लिए मैं ये team दे रहा हूँ, लेकिन ये team देखो फाइनल नहीं होगा। फाइनल team टॉस के बाद पिच के अनुसार देखा जाए, वैसे फास्ट गेंदबाज को ऑस्ट्रेलिया पे ज़्यादा मदद मिलता है, लेकिन हाँ ये भी याद रखना है बड़ा स्कोर और सेकेंड इनिंग में स्पिनर को भी बहुत ज़्यादा मदद मिलता है, ये भूलना नहीं चाहिए। अब कैप्टन वाइस के लिए देखा जाए, देखो कैप्टन वाइस के लिए तो मैं यहाँ पर सेफ सटीक तो नहीं बता सकता हूँ, लेकिन इतना मैं जरूर बता सकता हूँ कि हमारा वीसी होगा जेसन संघा। अब कैप्टन के लिए देखो, अगर यदि इनकी team पहले गेंदबाजी किया तो नाथन मैकेंड्रू हमारा कैप्टन, और इनकी team पहले गेंदबाजी किया तो यहाँ पर नाथन कुल्टर नील होगा हमारा कैप्टन, ऐसा हो सकता है। और वहाँ पर ट्रेंट बोल्ट को भी ले लूँगा। फिलहाल के लिए मैं ऐसा team यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, मान के चलता हूँ यहाँ पर नाथन मैक एंड्रयू की team यहाँ पर पहले गेंदबाजी करेगा। तो दोस्तों फिलहाल के लिए आपको ये team सेव कर लेना, ये team हमारा फाइनल बिल्कुल नहीं है। फाइनल team जो आएगी वो Teligram चैनल पे आएगी Domestic Playing11 पे। तो मेरे भाई फिलहाल के लिए मैं अपनी वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ, सीधा मिलता है इस मैच के अपडेट के साथ। फिलहाल के लिए आप लोग भी थोड़ा सा जीएल पे फोकस खुद से करोगे अच्छा जाएगा, कम इन्वेस्ट पे अधिक प्रॉफिट करने का सुनहरा मौका आपके लिए।